नमस्कार दोस्तों, IndianWoney.com हिंदी पर आपका स्वागत है, मेरे नाम है फ्यास इस साल बहुत सारे mutual funds ने बहुत कमाल के returns दिये हैं और उन्हीं में से कुछ mutual funds जिसकी बाच हम बात करेंगे वो है large cap mutual funds large cap mutual funds basically वो mutual funds होते हैं जो कि large cap companies में निवेश करते हैं कि वो companies जिनका market capitalization 20,000 crore से ज्यादा का होता है कुछ examples अगर मैं आपको दूँ तो basically होते हैं जैसे कि HDFC, Reliance Company, etc. आज कि जो मैं टेबल बताने वाला हूँ जिसके अंदर आपको अलग-अलग mutual funds के नाम और उनके returns में आपको दिखाऊंगा उसमें दो अलग-णए terms आपको देखने को मिल सकते हैं पहला तो होता है alpha ratio, alpha ratio basically दिखाता है कि इस तरह के fund ने इसके benchmark से कितना अच्छा perform किया है और दूसरा होता है beta ratio, beta ratio basically यह दिखाता है कि इस तरह का fund कितना ज़्यादा dependable है अगर beta ratio 1 से ज्यादा है तो यह दिखाता है कि यह fund ज्यादा dependable नहीं है और यह ज्यादा fluctuating fund है तो beta ratio आम तोर पर 0 से 1 के बीच में होता है, 1 से कम ही होता है और alpha ratio यहाँ पर beta ratio से हमेशा ज्यादा होता है जब मैं table दिखाऊंगा तो आपको ज्यादा बहतर समझ में आएगा तो चलिए बिना किसी देरी के सीधा table की और रुख करते हैं सबसे पहला fund इस list में आता है access blue chip fund का, इसका asset under management यहाँ पर 18,283 करोड रुपीज का है total stocks यहाँ पर इसने 26 से ज्यादा stocks में निवेश किया हुआ है PE ratio की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखे 34.56 का PE ratio दिखा रहे है alpha ratio जैसे मैं आपको बता है यहाँ पर देखिए 4.87% का दिखा रहा है beta ratio यहाँ पर 0.77% का दिखा रहा है returns के अगर हम बात करें तो यहाँ पर 1 year में 13.27 का return दिया है 2 साल में 13.67 का और 5 साल में 13.80 का return मिला है बात करें अगर अगले fund की तो वो है Mirai Asset Large Cap Fund यहाँ पर इसका भी asset under management लगबग 18,999 करोड रुपीज का है यहाँ पर इसने 52 से जादा companies में निवेश किया हुआ है इसका P ratio भी यहाँ पर 23.85 का दिखा रहा है बात करेंगर इसके alpha ratio की जो थोड़ा सा यह कम है 0.90 यहाँ पर negative alpha ratio दिखा रहा है बात करें beta ratio की तो यहाँ पर beta ratio 0.98 का दिखा रहा है returns की बात करेंगर तो return यहाँ पर थोड़े से कम है पहले वाले fund के तुल्ला में 9.01 एक साल में 8.05 तीन साल में और 12.89 पात साल में अगला जो fund है इस list में वो है Canara Robico Blue Chip Equity Fund यहाँ पर asset under management थोड़ा सा कम है 9.24 करोड रोपीस का लेकिन फिर भी इन्होंने 43 companies में यहाँ पर निवेश किया हुआ है PE ratio की बात करें तो यहाँ पर 29.43 का PE ratio है alpha ratio यहाँ पर काफी अच्छा 3.59 का बात करें beta ratio की तो beta ratio भी यहाँ पर 0.86% का है returns देखें यहाँ पर कितने कमाल के मिले हैं एक साल में यहाँ पर 17.23% का return मिला है तीन साल में यहाँ पर 12.76% का return मिला है और पात साल में यहाँ पर 13.26% का return आपको देखने को मिलेगा बात करेंगर अगले fund की तो वो है ICICI Prudential Blue Chip Fund यहाँ पर 23,486 रुपीस का asset under management है total stocks यहाँ पर 59 stocks में उन्होंने निवेश किया हुआ है P ratio 23.82 का है बात करेंगर alpha ratio की तो यह थोड़ा सा कम है minus 2.36 का beta ratio यहाँ पर 0.94 का दिखा रहा है बात करें अगर हम लोग returns की तो यहाँ पर 8.94% दिखा रहा है एक साल में 6.71 परसंट दिखा रहा है तीन साल में और 10.79 परसंट दिखा रहा है पात साल में अगला fund इस लिस्ट में है kotak blue chip fund यहाँ पर इसका asset under management है 1,740 करोड रुपीस का 49 companies में यहाँ पर उन्होंने निवेश किया हुआ है 27.49 का P ratio भी दिखा रहा है बात करेंगर alpha ratio की तो यह भी थोड़ा सा यहाँ पर कम है minus 0.32% beta ratio यहाँ पर 0.97% first year का return है 11.17% third year का return है 8.47% और fifth year का return यहाँ पर देखिए 10.34% का दिखा रहा है आखरी और सबसे जरूरी तरह का जो fund यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा वो है Invesco India Large Cap Fund जिसका asset under management है 270 करोड रुपे का यहाँ पर total stocks 34 stocks में यहाँ पर उन्होंने निवेश किया है P ratio यहाँ पर 27.79 का है alpha ratio यहाँ पर again negative है minus 1.46 का और beta ratio यहाँ पर है 0.95 का बात करेंगर returns की तो यहाँ पर 8.91% का return आपको मिलेगा एक साल में तीन साल में यहाँ पर दिखा है 6.98% का return और 5 साल में आपको दिखा है यहाँ पर 9.70% का return मुझे उम्मीद है आपको यह वीडियो informative और समझ में थोड़ा बहुत आया होगा अगर आप actually में और साला समझना चाहते हैं mutual fund के बारे में mutual fund को इसे निवेश करते हैं practically आप अपने हाथ से बिना किसी fund manager के कैसे किसी अच्छे mutual fund को चुन सकते हैं तो इसके उपर हमने एक detailed course बनाया हुआ है financial freedom app पर जिसकी link आपको description box में मिल जाएगी यह वीडियो कैसा लगा आप हमें indianmoney.com